हे गाइस व्हाट्सअप, मैं हूं अभिनव कुमार और आप मुझे देख रहे हैं ClearCept Tutorials पर। सो लास्ट क्लास में हम लोगों ने molecular basis of inheritance chapter start किया था, जिसके अंदर हम लोगों ने Nucleic acid टॉपिक स्टार्ट किया था, ठीक है, क्योंकि भाई बेसिक टॉपिक है, जाहिर सी बात है। सो Nucleic acid में काफ़ी कुछ हमने किया था। क्या किया था हमने देखा था कि Nucleic acid का मतलब क्या होता है, ठीक है। Nucleic acid पर्टिकुलरली एक बायोमैक्रोमोलिक्यूल है, ठीक है। याद करो मैंने चार पार्ट बताए थे, कौन कौन से होते हैं बायोमैक्रोमोलिक्यूल्स में, ठीक है। चार पार्ट होते हैं, पहला लिपिड, फिर पॉलीसेक्राइड, फिर प्रोटीन्स और फिर Nucleic acid. तो Nucleic acid एक हमने टॉपिक को टच किया था, स्टार्ट किया था, ठीक है। Nucleic acid क्या होता है? तो it is a polymer of nucleotide, मतलब कि chain of nucleotide, right. So अगर तुम ऐसा कर देते हो तो तुम एक nucleotide बना देते हो, मतलब एक nucleotide का एक Nucleic acid बना देते हो, ठीक है, अगर चैन बना देते हो nucleotide का तो। अच्छा सर, एक nucleotide का मॉलिक्यूल भी हमने देखा था, बिल्कुल देखा था, बिल्कुल, ठीक है। तो एक nucleotide का मॉलिक्यूल जो होता है वो कैसा होता है? वो बना होता है तीन चीजों से, किस किस से? नाइट्रोजन बेस से, pentose sugar से, Phosphate से, ठीक है। ये तीनों चीजें रहती है। नाइट्रोजन बेस में हेट्रोसाइक्लिक रिंग कंटेनिंग कंपाउंड हो गए, दो, दो होते हैं टोटल आपके, ठीक है, purines एंड pyrimidines, ठीक है, दो प्रकार के होते हैं ये। फिर से उसके बाद दूसरा क्या देखा था, pentose sugar. Pentose sugar में आपका क्या होता है, ribose and deoxy ribose, five carbon containing compound होता है, ये भी याद है आपको, राइट, इतनी सी बात भी क्लियर थी। और फिर उसके बाद हम जोड़ देते हैं Phosphate. तो जब हम तीनों को जोड़ देते हैं तो हमारे पास मिल जाता है क्या, nucleotide, ठीक है। अगर सिर्फ और सिर्फ हम नाइट्रोजन बेस और pentose sugar को जोड़ें तब हमारे पास क्या बनता है बच्चों, तब हमारे पास बन जाता है क्या, nucleoside. और nucleoside में अगर हम Phosphate को जोड़ देते हैं तो बन जाता है हमारे पास Phosphate. इतनी सारी बातें हम लोगों ने कर ली थी, इनके स्ट्रक्चर वगैरह, आईयूपीएसी नेम सब कुछ देख लिया था। अब आगे क्या, हम ये तो जानते हैं कि nucleotide कैसे बन रहा है, लेकिन हम nucleotide का स्ट्रक्चर अभी नहीं ढंग से सीखे हैं बनाना, ठीक है। तो उसको आज के सेशन में हम बनाना सीखेंगे, राइट बच्चों। तो let's start बच्चों, एकदम फटाफट से जल्दी से स्टार्ट कर देते हैं, राइट। Structure of nucleotide, अगर इसको आपको समझना है तो ये आपको देखना पड़ेगा ये चैप्टर, ये वाली सेशन, ठीक है, राइट। चलो स्टार्ट कर देते हैं फटाफट से। देखो, जब भी हम nucleotide की बात करते हैं तो हमारे दिमाग में तीन चीजें जरूर आती हैं। क्या? सबसे पहला आता है हमारे दिमाग में नाइट्रोजन बेस, भाई उसके अंदर होना चाहिए, pentose sugar होना चाहिए और Phosphate होना चाहिए। तो देखो, ये रहा नाइट्रोजन बेस तुम्हारे पास, ये रहा नाइट्रोजन बेस, ये रहा pentose sugar, ये रहा आपके पास Phosphate, ठीक है। अब समझो, जो नाइट्रोजन बेस है वो आपका प्यूरिन हो सकता है, पायरिमिडीन हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। अगर आरएनए रहा, आरएनए रहा तो पायरिमिडीन के अंदर, पायरिमिडीन के अंदर साइटोसिन तो होगा, साइटोसिन तो होगा, लेकिन थाइमिन नहीं होगा। क्या होगा उसके जगह पर? यूरैसिल होगा। और अगर आरएनए रहा तो डीऑक्सीराइबोज नहीं होगा, क्या होगा? ribose शुगर होगा, यहां पर pentose sugar में। अच्छा, अब सवाल उठता है कि सर एडेनिन ग्वानिन का स्टेटस बताओ, तो एडेनिन ग्वानिन दोनों डीएनए और आरएनए दोनों में प्रेजेंट रहेंगे। तो देखो nucleotide के अंदर तीनों प्रेजेंट रहते हैं, ये नाइट्रोजन बेस, pentose sugar और Phosphate, ठीक है। बात समझ में आ रही है बच्चों, कोई दिक्कत? सो, यहां पर एक्चुअली में देखो, यहां पर डीऑक्सीराइबोज शुगर लिया है, मतलब कि ये जो nucleotide हमने बनाया है ये किसका है? डीएनए का है, ठीक है, डीऑक्सीराइबोज शुगर है। तो, तो मतलब कि यहां पर कोई भी नाइट्रोजन बेस हमारा यूरेसिल नहीं होगा। एक बात यहां से पक्की हुई। अब समझो बच्चा, देखो यहां पर जब हमने Phosphate को जोड़ा है pentose sugar तो से, कैसे जोड़ा है pentose sugar से? तो हमने जोड़ा है फिफ्थ कार्बन के, फिफ्थ कार्बन से जोड़ा है, ठीक है, फिफ्थ कार्बन से जोड़ा है। किस वजह से, किस किस चीज के मदद से? फॉस्फोईस्टर बॉन्ड के मदद से। किसके? फॉस्फोईस्टर बॉन्ड के मदद से जोड़ा है, या फिर फॉस्फोईस्टर लिंकेज के मदद से जोड़ा है। तो ये वाली जो बॉन्ड जिससे Phosphate pentose sugar से जुड़ता है उसको हम बोल देते हैं फॉस्फोईस्टर बॉन्ड। पहला ये काम खत्म। अच्छा, यहां पर देखो, यहां पर नाइट्रोजन बेस हमारे first carbon of pentose sugar से जुड़ा हुआ है। नाइट्रोजन बेस हमारे first carbon of pentose sugar से जुड़ा है। ये किससे जुड़ा हुआ है? तो ये जुड़ा है ग्लाइकोसिडिक, ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड से। किससे जुड़ा हुआ है बच्चा? ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड से जुड़ा हुआ है। सो, अगर अब देखो नाइट्रोजन बेस आपके purines भी हो सकते हैं, पायरिमिडीन्स भी हो सकते हैं। तो देखो purines अगर होगा तो उसमें क्या होंगे, डाइसाइक्लिक होता है वो, मतलब उसमें टोटल नाइन पोजीशन तक होते हैं ना। तो देखो यहां पर first carbon, first carbon pentose sugar का और नाइन्थ पोजीशन प्यूरीन का ऐसे जुड़ेगा अगर प्यूरीन होगा तो, ठीक है। और अगर हम पायरिमिडीन लेते हैं तो first carbon, first carbon pentose sugar का और नाइन्थ पोजीशन पायरिमिडीन का, इसके बीच में बॉन्ड बनेगी अपनी ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड। बात समझ में आ रही है? फिर से बता देता हूं कि अगर हम फर्स्ट पोजीशन और यहां पर नाइट्रोजन बेस का नाइन्थ पोजीशन लेते हैं, ठीक है, तो इसका मतलब प्यूरीन के साथ बॉन्डिंग हो रही है। अगर हम फर्स्ट पोजीशन लेते हैं, फर्स्ट पोजीशन दोनों में लेते हैं, यहां पर pentose sugar में भी और नाइट्रोजन बेस में भी, तो इसका मतलब पायरिमिडीन के साथ बॉन्डिंग बन रही है। कौन सी बॉन्डिंग हो रही है? ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड बोल रही है। किताबों में आपको लिंकेज भी इसको बोला जाता है, ठीक है, ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड या लिंकेज। तो ये हो गई हमारी दो बातें। पहला फॉस्फोइस्टर बॉन्ड, Phosphate जुड़ेगा pentose sugar से, ठीक है, और ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड नाइट्रोजन बेस जुड़ेगा pentose sugar से। जब ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड बनेगा तो वो nitrogen base first carbon of pentose sugar से जुड़ेगा। जब फॉस्फोइस्टर बॉन्ड बनेगा तो Phosphate ग्रुप आपका किससे जुड़ेगा? Fifth carbon of pentose sugar से जुड़ेगा। इतनी बातें अपनी थी, ठीक है, राइट बच्चों। अब आ जाओ, अब समझते हैं आगे की बातें। अब देखो कि सर आपने बोला था कि Nucleic acid में जो होता है वो चैन होता है। देखो मैंने nucleotide का स्ट्रक्चर तो तुम लोग को बता दिया भाई, वो इतना ही होता है, सिर्फ इतना ही होता है। देखो इतना जो बताया इतना ही होता है nucleotide का स्ट्रक्चर, ठीक है। लेकिन जो चैन होती है Nucleic acid में, Nucleic acid में पॉलीमर ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स होता है, है ना, पॉलीमर ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स। तो पॉलीमर ऑफ nucleotide मतलब चैन ऑफ nucleotide, तो वो चैन आखिर बनेगी कैसे? तो देखो बच्चों, ये जो थर्ड प्लेस पर है ना कार्बन, थर्ड प्लेस पर कार्बन, यहां पर OH लगा है, इसके साथ, इसके साथ आके नया nucleotide अटैच हो जाता है। So next nucleotide will attach here, ठीक है, राइट। सो यहां पर अटैच हो जाता है इधर पर, ठीक है। और ऐसे ही फिर उसके अगले में उसके थर्ड से, उसके अगले में उसके थर्ड से, इस तरीके करते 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 चैन बन जाती है और हमारा तैयार हो जाता है Nucleic acid, ठीक है। दो स्ट्रैंडेड रहती हैं, कहीं कहीं सिंगल स्ट्रैंड भी रहती है। स्ट्रैंड का मतलब क्या? मतलब कि भाई एक ही चैन है कि दो चैन है। अगर एक चैन है तो सिंगल स्ट्रैंड, दो चैन है तो डबल स्ट्रैंड। बात समझ में आ रही है बच्चों? तो इस तरीके से हमारे न्यूक्लियोटाइड्स की स्ट्रैंड रहती है, यानी कि चैन रहती है, ठीक है। सो ये होता है हमारा इतना, ठीक है। अच्छा, nucleoside इसमें कौन सा होगा? तो जब हम pentose sugar और नाइट्रोजन बेस को मिलाएंगे तो nucleoside, देखो जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है, इतने को हम लोग ने क्या बोल दिया? Nucleoside बोल दिया, और पूरे को हमने क्या बोल दिया? Nucleotide बोल दिया। तो ये था हमारा structure of nucleotide. अगली बात क्या है? अगली बात है हमारे पास, अगली बात है हमारे पास कि भाई अगर मान लो, चलो हमने स्ट्रक्चर भी देख लिया, नॉमेनक्लेचर वगैरह सब कुछ देख लिया, ठीक है, लेकिन अगर हमको हमारे सामने नाम दे दिया जाए कि भाई इसमें से बताओ कि कौन सा nucleoside है, कौन सा nucleotide है, ठीक है, बात समझ में आ रही। तो ऐसा जब होगा तो तब हम क्या करेंगे, उस कंडीशन में क्या करेंगे बच्चों, ठीक है, तो उस कंडीशन में हम क्या करेंगे, तो उस कंडीशन के लिए आपको लगानी होगी ट्रिक, आपको याद रखना होगा ये सफिक्स, ठीक है, सफिक्स। अगर तुम nucleoside को खोज रहे हो, ठीक है, और उसमें देख रहे हो purines है तो तुम साइन लगाओ लास्ट में, और अगर तुम देख रहे हो pyrimidines है तो तुम डाइन लगाओ लास्ट में, ठीक है। अगर तुम nucleotide देख रहे हो तो purines है इसमें नाइलिक लगाओ, और अगर तुम पायरिमिडीन्स देख रहे हो, पायरिमिडीन्स है तो डाइलिक एसिड लगाओ लास्ट में, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जांपल देखो purines के, purines में यहां पर एडिनोसिन दिया हुआ है, मतलब कि ये क्या है बच्चा, nucleoside है। यहां पर डीऑक्सी एडिनोसिन दिया हुआ है, मतलब कि क्या है, लास्ट में सीन सीन, देखो purines एकदम प्योर nucleoside है। यहां पर देखो ग्वानिन है, डीऑक्सी ग्वानोसिन है, ये सब क्या है, nucleoside है। और उसी तरीके से adenylic acid, deoxy adenylic acid, guanylylic acid, deoxy guanylylic acid, ये सारे क्या हैं बच्चों, ये सारे हैं तुम्हारे nucleotide. देखो purines में नाइलिक एसिड, बात समझ में आ रही है। तो ऐसे अब ये कैसे हुआ, देखो एडेनिन को जब हमने ribose से जोड़ा तो एक nucleoside बना, कौन सा nucleoside बना, एडिनोसिन बना। और फिर जब हमने एडिनोसिन में Phosphate ग्रुप जोड़ा तो बन गया हमारे पास nucleotide. Nucleotide क्या है, nucleotide कौन सा nucleotide, एडिनाइलिक एसिड। उसी तरीके से देखो एडेनिन को जब डीऑक्सीराइबोस से जोड़ा तो हमारा डीऑक्सी एडिनोसिन, ठीक है। और उसी तरीके से डीऑक्सी एडिनोसिन को जब Phosphate से जोड़ा तो हमारे पास बन गया डीऑक्सी एडिनाइलिक एसिड, यानी कि एक nucleotide, ठीक है। उसी तरीके से ग्वानिन है, ग्वानाइलिक एसिड है, डीऑक्सी ग्वानोसिन है, डीऑक्सी ग्वानाइलिक एसिड है। बात समझ में आ रही है। फिर वहीं पायरिमिडीन्स में देखो, जैसे देखो साइटिडीन है तो ये हो गया तुम्हारा क्या, nucleoside हो गया। डीऑक्सीसाइटिडीन है, ये भी तुम्हारा nucleoside हो गया। लेकिन अगर साइटिडाइलिक एसिड है तो ये हो गया nucleotide. यहाँ पर डीऑक्सीसाइटिडाइलिक है तो ये हो गया nucleotide. बात समझ में आ रही है बच्चों, कुछ घुसा कुछ चिपका अंदर, ठीक है। तो ऐसे आपको पहचानना है, ठीक है। बाकी प्रोसेस वही है, सारा प्रोसेस वही है कि भाई ribose को जब जोड़ोगे, pentose sugar को जब जोड़ोगे नाइट्रोजन बेस से तो बनेगा nucleoside, और जब उसमें Phosphate जोड़ दोगे तो बन जाएगा nucleotide. बस वही है, ठीक है। नामकरण संस्कार जो है वो बस आपको समझना पड़ेगा इन सफिक्स के मदद से, ठीक है, बाकी कुछ नहीं है। अब सवाल यहां से क्या पूछा जाता है, क्वेश्चन एग्जाम में पूछा क्या जाता है, समझो जरा। ये तो फिल इन द ब्लैंक्स वगैरह करके पूछ लेते हैं, ये तो ऐसा ये कि हाँ भाई यहाँ पर कौन सा लगेगा क्या लगेगा ये सारी चीजें, ठीक है। मैं वो नहीं पूछ रहा हूं, मैं वो पूछ रहा हूं जो यूनिक है। बच्चों क्या, क्या बताओ, यहां पर, यहां पर डीऑक्सीयूरिडीन और डीऑक्सीयूरिडाइलिक एसिड नहीं बन सकता है क्या? नहीं बन सकता है। क्यों? Because ये डीऑक्सी ribose के साथ लिंक ही नहीं करेगा। क्यों? Because uracil हमेशा किसमें पाया जाता है बच्चों? आरएनए के अंदर पाया जाता है। ये यहां से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, बात समझ में आ रही है? तो ये रहा हमारा आज का सेशन। ठीक है, आज का सेशन इतना ही, बस Nucleic acid हमारा समाप्त हुआ, इसके बाद Nucleic acid में कुछ नहीं है। सो Nucleic acid में ओवरऑल हमने क्या-क्या पढ़ा भाई? Nucleic acid में हमने देखा कि Nucleic acid बना होता है, Nucleic acid को हम क्या बोलते हैं, पॉलीमर ऑफ nucleotide बोल देते हैं। ठीक है, जो कि nucleotide अगर एक मॉलिक्यूल देखें तो वो बना होता है तीन पार्ट से, नाइट्रोजन बेस, pentose sugar और Phosphate से बना रहता है। अगर सिर्फ हम नाइट्रोजन बेस और फॉस-, pentose sugar को मिलाएं तो वो होता है nucleoside, और उसके बाद, उसके बाद अगर हम उसमें Phosphate जोड़ देते हैं तो वो बन जाता है nucleotide, और जब हम उसका चैन बना देते हैं तो वो हमारा क्या हो जाता है, एक Nucleic acid. हाँ, वो चैन दो हो सकती है, वो चैन वन एक भी हो सकती है भाई, double stranded RNA, single stranded DNA, double stranded DNA, ये सब आप सुने हुए हो, ठीक है, आगे पढ़ोगे भी, ठीक है। सो ये सारी चीज़ें होती हैं। तो Nucleic acid समाप्त हुआ। नेक्स्ट क्लास में हम लोग मिलेंगे डीएनए के साथ, बहुत ही इंपॉर्टेंट, एकदम मस्त। अब से real molecular basis of inheritance start होगा। तो मिलते हैं, तब तक के लिए good bye, take care, love you all बच्चा पार्टी, ठीक है, चलो लव you.